बांग्लादेश की प्राइम मिनिस्टर Sheikh Hasina वाजिद जो हैं वो दोबारा इंडिया आ रही हैं।
बांग्लादेश की पीएम Sheikh Hasina भारत पहुंची। दो दिन के भारत दौरे पर हैं Sheikh Hasina. पीएम मोदी के साथ होगी द्विपक्षीय चर्चा।
और ये 15 दिनों में दूसरा ट्रिप है।
कि बांग्लादेश और इंडिया के बीच काफ़ी कॉन्फ्लिक्ट भी रहा, लेकिन फिर भी जिस तरह कंट्रीज़ करते हैं कि वो अपनी ट्रेड करते हैं, उनको जो सही लगता है वो उसको करते हैं।
जिस तरीके से एक सेरेमनी हुई और गार्ड ऑफ ऑनर दिया गया, सो वो भी बहुत खूबसूरत है।
ऑनर दिया गया, बिल्कुल।
हसीना वाजिद इंडिया पहुंच रही हैं, डॉक्टर जयशंकर श्रीलंका पहुंच रहे हैं। डॉक्टर साहब, आपको लग रहा है कि इंडिया जो है वो अपनी नेबरहुड फर्स्ट पॉलिसी में कहीं पाकिस्तान को भी लेके आएगा?
हमारे ना तो बांग्लादेश से ताल्लुकात अच्छे हैं, ना ही हमारे इंडिया से ताल्लुकात अच्छे हैं, और बाकी दूर दूर तक तो कंट्रीज छोड़ ही दीजिए।
बट द क्वेश्चन इज कि इंडिया की जो नेबरहुड फर्स्ट पॉलिसी है वो एक्टिव है।
तो हमने किसी के साथ ट्रेड ना करने की कसम खा रखी।
यानी कि हमने तो अपने हाथों से अपनी तबाही की है इस मुल्क में पिछले 75 सालों में।
इसीलिए देखें, ये एक पहला विज़िट है, स्टेट विज़िट है, और इसीलिए इसको इस पैमाने पे शायद थोड़ी हाइप क्रिएट की जा रही है और बड़े पैमाने पे वेलकम किया जा रहा है। बांग्लादेश की प्राइम मिनिस्टर Sheikh Hasina वाजिद जो हैं वो दोबारा इंडिया आ रही हैं। आपको याद होगा अभी पिछले हफ्ते 10 दिन पहले ही तो वो इंडिया में आई थी, और ये सुनने में आया कि Narendra Modi साहब ने ये इनविटेशन भेजा है उनको, और ये स्टेट विजिट है, ये आम विजिट नहीं है। इसीलिए देखें, ये एक पहला विजिट है, स्टेट विजिट है, और इसीलिए इसको इस पैमाने पे शायद थोड़ी हाइप क्रिएट की जा रही है और बड़े पैमाने पे वेलकम किया जा रहा है। गो के अगर आप देखें इस वक्त डॉक्टर जयशंकर तो श्रीलंका में हैं, यकीनन वो भी सुबह आ जाएंगे, क्योंकि मैं देख रहा था कि वो उनकी तमाम श्रीलंका की लीडरशिप से मुलाकातें हो चुकी हैं। इतनी कोई लंबी फ़्लाइट तो है नहीं है कोलंबो से दिल्ली की, तो वो भी आ जाएंगे कल एंड या आज आ जाएंगे शायद। बट द क्वेश्चन इज़ कि इंडिया की जो नेबरहुड फर्स्ट पॉलिसी है वो एक्टिव है, और इस सिलसिले में ये नज़र आता है कि जो प्राइम मिनिस्टर Narendra Modi ने कोशिशें की कि Sheikh Hasina वाजिद दोबारा वज़ीर आज़म बांग्लादेश की बने, वो कोशिशें रंग ला रही हैं। आपको याद होगा कि अमेरिकन्स बड़े अनॉयड थे बंगालियों से, मतलब बांग्लादेश से, कि इस हुकूमत से, Sheikh Hasina वाजिद की हुकूमत से। तो वो एक मिथ जो थी वो उस पर इंडिया बार बार वेस्टर्न ममालिक को कह रहा था कि आप ऐसे ना करें, आप इस तरह ना करें, आप बांग्लादेश को टाइट स्पॉट में, इस डिफ़िकल्ट स्पॉट में ना रखें।
और अब ये फॉर एग्जांपल Sheikh Hasina वाजिद जो है वो दोबारा आ रही हैं, इसके मल्टीपल रीजंस हैं। ज़ाहिर बात है ये कोई एक तो वो दुनिया को ये बताना है नेबरहुड फर्स्ट पॉलिसी के हवाले से देखा जाए, और ये 15 दिनों में दूसरा ट्रिप है, 15 दिनों में दूसरा ट्रिप है। और अगर आपको याद हो जब मोदी 3.0 की स्वेरिंग इन सेरेमनी थी तो उसमें मौजूद थी, इसका मतलब है कि Narendra Modi साहब ने पहले ही उनको इनवाइट कर दिया गया था या उसी वक्त उनको इनवाइट कर दिया था कि वो आए। सो बायलैटरल कंसल्टेशंस तो इंडिया और बांग्लादेश की होंगी, ठीक है जी, आ, लेकिन इसके साथ साथ ये लगता है कि there is something important between both the countries. और आपको पता है कि बांग्लादेश जो है वो इंडिया को सपोर्ट करता है strongly, particularly in global south की लीडरशिप के हवाले से। कुछ अर्सा पहले 2023 में आई थिंक एक ग्लोबल साउथ समिट करवाई थी इंडिया ने, उसमें भी उन्होंने पार्टिसिपेट किया था। जी ट्वेंटी की प्रेसिडेंसी में भी इंडिया ने बांग्लादेश को इनवाइट किया था। और डिफरेंट लेवल की जो मिनिस्टर लेवल टॉक्स हैं इंडिया और बांग्लादेश की वो ऑलरेडी मौजूद है। इन बांग्लादेश जो है वो जी ट्वेंटी की फॉरेन मिनिस्टर्स मीटिंग में भी आया था। और ये आप समझें कि बहुत सारे जो प्रोजेक्ट्स हैं बांग्लादेश के अंदर उनको भी फैसिलिटेट कर रहे हैं, ठीक है जी। वो रेल लिंक के हवाले से हों, पोर्ट रेल लाइन प्रोजेक्ट हों या थर्मल पावर प्लांट हो, बहुत सारे ऐसे प्रोजेक्ट्स हैं। There so there is a, there is a there is a long list of these projects which Indians are supporting in Bangladesh और बड़े पैमाने पे वो लगे हुए हैं। अब क्वेश्चन ये है कि आ, मैंने जैसे शुरू में कहा कि Narendra Modi चाहते थे कि Sheikh Hasina वाजिद पावर में आए और वो इसीलिए चाहते थे कि वो जो एक इंडिया की नेबरहुड फर्स्ट पॉलिसी है, गो के आपको पता है कि बांग्लादेश के अंदर इंडिया आउट कैंपेन के नारे भी लगे थे, लेकिन वो एक ज़ाहिर बात है कि इंटरनल मैटर है, लेकिन पूरी दुनिया के सामने ये चीज़ पता चली थी कि Narendra Modi और भारत की सरकार चाहती है कि वो पावर में आए। इट मीन्स कि इंडिया का इतना असर रसूख मौजूद है अपने इलाके में, अपने मुल्क के अंदर और अपने मुल्क के बाहर, सॉरी, कि वो अगर अपनी मर्जी की लीडरशिप चाहता है वहाँ पे तो it means they have to get so much out of that.
सो बांग्लादेश जो है वो अगर मैं वहाँ पे हसीना वाजिद ना आती, वहाँ खालिदा ज़िया की पार्टी आ जाती, तो क्या इम्प्लीकेशंस होनी थी? ज़ाहिर बात है जो कुछ Narendra Modi अचीव करना चाह रहे थे वो ना होता। दूसरी तरफ आप देखें कि इंडिया जितना ज़्यादा वेस्ट के करीब होता है, ये बांग्लादेश के लिए बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है। इंडिया जिस तरह मेन स्ट्रीम है वेस्ट के साथ, ये बांग्लादेश के लिए बड़ा इंपॉर्टेंट है। ख़ास तौर पे अगर याद हो आपको कि जो अमेरिका के साथ जो एक रफाकत है इंडिया की, अगर फॉर एग्जांपल अगर General Electric and Hindustan Aeronautics Limited जो है वो जेट इंजन्स इंडिया में बनाना चाहते हैं, तो इंडिया तो समझता है, बांग्लादेश तो समझता है इसमें से हमें भी बहुत कुछ मिल सकता है। अगर बांग्लादेश, अगर इंडिया इस काबिल है कि वो ग्लोबल कंपनीज के साथ इतनी बड़े बड़े मुआहदे कर रहा है, तो ये हमारे लिए भी बड़ा इंपॉर्टेंट है।
अब देखिए क्या हम जिस तरह बांग्लादेश कर रहा है, क्या हम ऐसा कोई नहीं कर सकते किसी के साथ? और हम अपने दोनों मुल्कों के बीच बॉर्डर तक नहीं खोल सकते, जहां पर आप पैदल चल के जा सकते हैं दोनों कंट्रीज में एक दूसरे की तरफ, हम वो बॉर्डर भी खोलने को तैयार नहीं हैं। हम आलू, प्याज, टमाटर की तिजारत करने को तैयार नहीं हैं।